महायुति में CM पद को लेकर खींचतान, एकनाथ शिंदे के पोस्ट ने बढ़ाई हलचल, शिवसेना कार्यकर्ता से किए appeal. Maharashtra assembly election result 2024 Maharashtra विधानसभा चुनाव का रिजल्ट आने के बाद महायुति में मुख्यमंत्री पद को लेकर खींचतान बरकरार है। इस बीच शिवसेना प्रमुख और मौजूदा CM एकनाथ शिंदे के social मीडिया पोस्ट ने हलचल बढ़ा दी है। उन्होंने अपने एक हैंडल पर ट्वीट कर कहा, महायुति की बड़ी जीत के बाद राज्य में एक बार फिर हमारी सरकार बनेगी। महायुति के तौर पर हमने साथ मिलकर चुनाव लड़ा और आज भी साथ है। उन्होंने आगे लिखा, मेरे प्रति प्रेम के कारण कुछ मंडलों ने सभी से एक साथ इकट्ठा होने और mumbai आने की अपील की है। मैं आपके प्यार के लिए बहुत आभारी हूं, लेकिन मैं अपील करता हूं कि कोई भी इस तरह से मेरे समर्थन में एकजुट ना हो। एक बार फिर मेरा विनम्र अनुरोध है कि शिवसेना कार्यकर्ता वर्षा निवास या कहीं और इकट्ठा ना हो। मजबूत और समृद्ध maharashtra के लिए महायुति मजबूत है और मजबूत रहेगा। बीजेपी ने अकेले 132 सीटें जीती। maharashtra विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने अब तक की सबसे बड़ी जीत हासिल की है। कुल 288 सीटों में से महायुति ने कुल 230 सीटें जीती। इनमें बीजेपी ने अकेले 132 सीटें जीती हैं, जबकि शिवसेना एकनाथ शिंदे गुट ने सत्तावन सीट और एनसीपी अजीत पवार गुट ने इकतालीस सीटों पर जीत दर्ज की है। maharashtra विधानसभा चुनाव में महायुति को सरकार बनाने का जनमत तो मिल गया, लेकिन मुख्यमंत्री कौन होगा इस पर पेच फंसा हुआ है। बीजेपी को सबसे ज्यादा सीटें मिलने से CM पद के लिए देवेंद्र फडणवीस का नाम सबसे ऊपर है। 132 सीटें मिलने से बीजेपी का तो दावा मजबूत हुआ है, लेकिन शिंदे की शिवसेना भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। शायद यही वजह है कि रिजल्ट आने के दो दिन बाद भी मुख्यमंत्री के नाम पर फैसला नहीं हो पाया है।